Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में विश्व के जितने भी मरुस्थल हैं या मरुस्थल से जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं उसे कवर करेंगे और ये आने वाले RO/ARO के एग्जाम के लिए, VDO के लिए और PET के एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। RO/ARO या फिर VDO का paid group join करने के लिए आप 7355459135 पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हैशटैग में नंबर दिया हुआ है। इसके अलावा PET का paid group join करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, जिसमें पूरा प्रोसेस बताया गया है, पूरी डिटेल देके आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करेंगे। सबसे पहले मरुस्थल किसे कहते हैं? तो जब भी हम मरुस्थल का नाम लेते हैं हमारे दिमाग में बस एक ही चीज़ आती है कि चारों तरफ रेत रेत होनी चाहिए, तभी उसे मरुस्थल कहा जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ रेत ही होगी वहीं मरुस्थल होगा। एक ऐसा भी क्षेत्र मरुस्थल हो सकता है जहाँ पे पूरा पहाड़ जैसा हो लेकिन बारिश ना होती हो। जैसे उत्तरी ध्रुवों की बात करें पूरा बर्फ़ जमी रहती है, दक्षिणी ध्रुवों की बात करें तो हमेशा बर्फ़ जमी रहती है लेकिन बारिश नहीं होती है। तो एक ही परिभाषा हो सकती है मरुस्थल की कि जहाँ पे वार्षिक वर्षा जो है 25 सेंटीमीटर से कम हो तो वो क्षेत्र मरुस्थलीय क्षेत्र में बदल जाएगा, वहाँ पे बारिश नहीं हो रही है मतलब वो मरुस्थल है। आगे बात करेंगे मरुस्थल के प्रकार कितने तरह से हो सकते हैं मरुस्थल। तो ये पढ़ने के लिए, समझने के लिए चार तरह से यहाँ पर डिवाइड किया गया है। पहले तो गर्म मरुस्थल होते हैं जिसे उष्णकटिबंधीय मरुस्थल कहा जाता है, दूसरे ठंडे मरुस्थल होते हैं, तीसरे होते हैं तटीय मरुस्थल और चौथे होते हैं ध्रुवीय मरुस्थल। ध्रुवीय मरुस्थल वही जो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव वाले मरुस्थल। आगे बात करेंगे गर्म मरुस्थल क्या होता है। तो इस तरह के जो मरुस्थल होते हैं ये कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में पाए जाते हैं। जैसे हमारी पृथ्वी है, ये हो गई भूमध्य रेखा, यहाँ पे कर्क रेखा है, ये है मकर रेखा। तो इनके बीच में ज़्यादातर जितने भी मरुस्थल पाए जाते हैं वो सभी गर्म मरुस्थल होते हैं। यहाँ पे टेम्परेचर जो है बहुत ज़्यादा होता है। अधिकतर ये जो गर्म वाले मरुस्थल होते हैं ये 20 से लेके 30 जो लैटिट्यूड है, अक्षांश है, उसके बीच में उसी के आसपास ये पाए जाते हैं। 20 से लेके 30 दक्षिणी वाले में और 20 से लेके 30 जो उत्तरी गोलार्ध है उसमें। तो यहाँ पे बात करें अगर इसका एग्जाम्पल गर्म वाले मरुस्थल का, तो सहारा जो कि सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है, इसके अलावा थार का मरुस्थल जो हमारे इंडिया में है, इसके अलावा अरब के मरुस्थल, ये सभी गर्म मरुस्थल के उदाहरण हो गए। आगे बात करेंगे ठंडे मरुस्थल, जहाँ पे जो मौसम है वो ठंडा रहता है लेकिन डेजर्ट पूरा रहता है, पूरा ठंडा मौसम रहेगा लेकिन फिर भी वो मरुस्थल कहा जाएगा। तो ऐसे मरुस्थल कहाँ पाए जाते हैं? ये उच्च अक्षांशों में पाए जाते हैं, पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं, लेकिन वहाँ पे वर्षा जो है वो कम होनी चाहिए। जैसे हमारे यहाँ भी लद्दाख वाला जो एरिया है वहाँ पे वर्षा काफ़ी कम होती है। जैसा कि हमने जलवायु वाले सेक्शन में देखा था कि लद्दाख तक जब तक हमारा मानसून पहुँचता है तो आर्द्रता कम हो जाती है, तो बारिश नहीं होती है। तो लद्दाख हमारे यहाँ ठंडा मरुस्थल है। इसके अलावा गोबी का मरुस्थल है, तकला मकान है, ये सब अभी हम देखेंगे कहाँ कहाँ पे कौन से स्थित है। आगे यहाँ पे बात करेंगे, सब मैप के माध्यम से हमें पढ़ना है। तीसरा जो टाइप है इसका मरुस्थलों का वो है तटीय मरुस्थल। तटीय मरुस्थल जो है ये समुद्र के किनारे तटों पर पाए जाते हैं और ये जो बनते हैं तटीय वाले मरुस्थल, ये ज़्यादातर किस प्रभाव से बनते हैं अगर पूछा जाए तो ये ठंडी जो महासागरीय धाराएं होती हैं, जो महासागर की धाराएं आपने कभी पढ़ा होगा, तो महासागरीय धाराओं के प्रभाव से ये मरुस्थल बनते हैं। इसका एग्जाम्पल एक है अटाकामा मरुस्थल जो कि दक्षिण अमेरिका में पाया जाता है, एंडीज पर्वत के आसपास।
आगे बात करेंगे चौथा जो टाइप है वो है ध्रुवीय मरुस्थल। अगर पूछा जाए कि पृथ्वी पे सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है और उसमें कहीं भी भी ध्रुवों का नाम आ जाए, ध्रुवों वाला ऑप्शन हो, तो यही वाला सबसे बड़ा मरुस्थल होगा। इसके अलावा ज़्यादातर ये नहीं दिया रहता ऑप्शन में, सहारा दिया रहता है, तो सहारा सबसे बड़ा होगा। ध्रुवों पे जो ये मरुस्थल है, उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव दोनों जो है सबसे ठंडा मरुस्थल है और सबसे बड़ा मरुस्थल है विश्व का। आगे बात करेंगे, अब यहाँ पे कॉन्टिनेंट वाइज देखेंगे मैप के माध्यम से जितने भी कॉन्टिनेंट है वहाँ पे कौन कौन से जो मरुस्थल हैं वो पाए जाते हैं। तो सबसे पहले अफ्रीका कॉन्टिनेंट, अफ्रीका महाद्वीप से शुरुआत करेंगे। सबसे बड़ा अगर विश्व का मरुस्थल पूछा जाए तो यह है सहारा मरुस्थल जो कि अफ्रीका में पाया जाता है। अगर ये पूछा जाए कि अफ्रीका के किस साइड में, तो अफ्रीका के उत्तरी साइड में पाया जाता है। अभी यहाँ पे देखेंगे कौन कौन से देश से इसकी इसकी सीमा लग रही है, ये भी पूछ लिया जाता है। अब यहाँ पे दो और मरुस्थल है अफ्रीका में, एक तो हो गया यहाँ पे कालाहारी जो कि दक्षिण में स्थित है अफ्रीका के, और दूसरा हो गया नामिब, ये भी दक्षिण दक्षिण साइड में स्थित है अफ्रीका के। अब सबसे पहला जो हमने देखा था सहारा मरुस्थल, ये विश्व का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है। उष्ण मरुस्थल कह सकते हैं या गर्म मरुस्थल कह सकते हैं। तो विश्व का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल कौन सा है? सहारा है। ये कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है सहारा मरुस्थल? तो यहाँ देखिए, इधर अटलांटिक महासागर हो गया, इधर पूरा ये अटलांटिक महासागर हो गया, इधर लाल सागर है, तो इनके बीच में ये फैला हुआ है पूरा सहारा मरुस्थल, पूरा उत्तरी अफ्रीका को घेरे हुए है। आगे बात करेंगे यहाँ पर किस किस देशों से इसकी सीमा लगती है, कौन कौन से देशों में ये फैला हुआ है सहारा मरुस्थल। तो ये मोरक्को में है, मॉरिटानिया में है, माली में है, अल्जीरिया में है, ट्यूनीशिया में है, लीबिया में है, मिस्र में है, चाड में है, सूडान में है। मिस्र में एक नदी है नील नदी, उसको कहा जाता है कि मिस्र की जीवनदायिनी है, मतलब यहाँ पे जो मिस्र की जो सभ्यता है यहीं पे इसका जन्म हुआ था नील नदी के आसपास। तो सारी जगह पे मरुस्थल है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा अच्छी खासी थोड़ा खेती वगैरह भी हो जाती है मिस्र में, इसलिए कहा गया है नील नदी को मिस्र की जीवनदायिनी नदी, क्योंकि चारों तरफ मरुस्थल है और कहीं पर अगर नदी वगैरह मिल गई तो वहाँ पर खेती वगैरह अच्छे से हो जाती है। आगे बात करेंगे, ये जो देशों के नाम यहाँ पे दिए गए हैं, सहारा मरुस्थल किस कहाँ कहाँ पे फैला हुआ है, ये आपको RO ARO या पीसीएस के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर ये पूछा जाएगा अगर पीईटी के एग्जाम में तो सिर्फ इतना पूछा जाएगा किस महाद्वीप में स्थित है, तो अफ्रीका महाद्वीप में सहारा मरुस्थल स्थित है। अगर ज़्यादा कुछ पूछना होगा तो सिर्फ इतना पूछा जा सकता है कि अफ्रीका के किस साइड में है, तो उत्तरी साइड में है। आगे बात करेंगे अगला जो मरुस्थल है अफ्रीका वाला, वो है कालाहारी मरुस्थल। कालाहारी भी एक गर्म मरुस्थल है और इसकी जो सीमा है कहाँ कहाँ पे है, तो ये दक्षिण अफ्रीका में फैला हुआ है, ज़्यादातर ये दक्षिण अफ्रीका में, इसके अलावा बोत्सवाना और नामीबिया में भी फैला हुआ है कालाहारी मरुस्थल। कालाहारी में एक जनजाति पाई जाती है जो कि काफ़ी फेमस है और एग्जाम में पूछ ली जाती है, तो कालाहारी मरुस्थल में बुशमैन जनजाति पाई जाती है, बुशमैन। आगे बात करेंगे नामीब मरुस्थल, ये भी गर्म मरुस्थल है नामीब मरुस्थल, और इसकी जो सीमा है वो नामीबिया देश में, ज़्यादातर ये नामीबिया देश में, इसके अलावा अंगोला और दक्षिण अफ्रीका में भी इसकी सीमाएं फैली हुई हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं नामीब कहाँ पे है, तो नामीब ये वाला मरुस्थल है और ये जाके कालाहारी में ही मिल जाता है। ये है कालाहारी जो कि दक्षिण अफ्रीका, बोत्सवाना और नामीबिया में फैला हुआ है। नामीब ज़्यादातर यहाँ पर नामीबिया देश में ही है। आगे बात करेंगे अगला जो महाद्वीप है वो है एशिया महाद्वीप। यहाँ पे कौन कौन से मरुस्थल हैं तो पहले मैप से देख लीजिए। ये वाला है गोबी मरुस्थल, तकला मकान है यहाँ पर, इधर लद्दाख है, ये थार का मरुस्थल है हमारे राजस्थान में। इसके अलावा ईरान में है दस्ते दस्ते कबीर और दस्ते लुट, और इधर कई सारे अरब वाले जो प्रायद्वीप है यहाँ पे कई सारे मरुस्थल पाए जाते हैं, तो इसे अरब मरुस्थल भी कह दिया जाता है। इसके अलग अलग नाम भी हो जाते हैं, जैसे सीरिया का मरुस्थल, अल नफूद मरुस्थल, अरब मरु मरुस्थल भी इसे कहते हैं पूरे को मिला के। इसके अलावा रब अल खाली मरुस्थल, तो यहाँ पे सभी देख लेते हैं। सबसे पहला जो मरुस्थल है वो है अरब मरुस्थल, ये गर्म मरुस्थल है। इसके अलावा कई मरुस्थलों से मिलकर बना है, जैसे कि अल नाफूद, रब अल खाली, अल दहना। तो ये अरब मरुस्थल जो है, अगर पूछा जाए कौन कौन से देशों में ये फैला हुआ है, तो सबसे पहले तो ये सऊदी अरब में है मुख्यतः। इसके अलावा जॉर्डन से लेके इराक तक, अगर ऐसे से बात की जाए पूरब से पश्चिम से पूरब, तो जॉर्डन से लेके इराक तक, इसके अलावा यमन, ओमान तक, ये फारस की खाड़ी तक फैला हुआ है। ये पूरा जो प्रायद्वीप है, ये वाला पूरा मरुस्थलीय प्रायद्वीप है, ये वाला प्रायद्वीप पूरा मरुस्थल है। आगे बात करेंगे नेक्स्ट यहाँ पे जो मरुस्थल है वो है दस्ते कबीर और दस्ते लुट मरुस्थल, जो कि गर्म मरुस्थल है और दोनों कहाँ पे स्थित है, तो ईरान में स्थित है, दस्ते कबीर और दस्ते लुट। थार का मरुस्थल गर्म मरुस्थल है और ये भारत का मरुस्थल है। भारत का एकमात्र जो गर्म मरुस्थल है वो है थार का मरुस्थल। नेक्स्ट है यहाँ पे गोबी मरुस्थल, ये ठंडा मरुस्थल है और ये किस देश में फैला हुआ है, तो चीन और मंगोलिया में है गोबी मरुस्थल, चीन और मंगोलिया दोनों देशों में फैला हुआ है। तकला मकान ये ठंडा मरुस्थल है, गोबी और तकला मकान दोनों ठंडे मरुस्थल हैं और तकला मकान किस देश में है, तो ये पूरा चीन में है। फिर यहाँ पे थार मरुस्थल जो भी हमने देख लिया था राजस्थान में गर्म मरुस्थल, इसके अलावा लद्दाख मरुस्थल जो है ठंडा मरुस्थल है और ये भी भारत में ही स्थित है। तो भारत में दो हो गए, एक तो लद्दाख हो गया, दूसरा थार। थार गर्म है, लद्दाख ठंडा है। तो ये हो गई पूरा एशिया की बात। अब बात करेंगे उत्तरी अमेरिका की। उत्तरी अमेरिका में दो प्रमुख मरुस्थल हैं और इनमें जो सोनरन वाला है, ये वाला मरुस्थल सोनोरन मरुस्थल है ये, इसके अंतर्गत और भी मरुस्थल आ जाते हैं। एक सोनरन हो गया, दूसरा हो गया मोजावे। दोनों कहाँ स्थित हैं? दोनों उत्तरी अमेरिका में स्थित है। अब यहाँ पे देख लेंगे सोनोरन वाला, तो ये एक उपोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल है जो कि गर्मी में बहुत गर्म रहता है, ठंडी में बहुत ठंडा रहता है। और इसी मरुस्थल सोनोरन के आसपास ही चिहुआ हुआन एक मरुस्थल भी है, चिहुआ हुआन। इसके अलावा कोलोराडो मरुस्थल भी इसी में आता है। तो टोटल सबको मिला के उसका नाम रख दिया गया है सोनोरन मरुस्थल, ज़्यादातर यही वाला नाम पूछा जाता है। अब इसकी सीमा कहाँ कहाँ पे जाती है, तो मुख्यतः ये यूएसए में है, इसके अलावा मैक्सिको में भी ये फैला हुआ है सोनोरन। इसके अलावा सेकंड वाला जो भी हमने देखा था मोजावे मरुस्थल, ये भी अमेरिका में स्थित है। यहाँ पे देखिए मोजावे मरुस्थल जो है पूरी तरह से ये अमेरिका में स्थित है। तीन मेजर कंट्रीज हैं उत्तरी अमेरिका में, एक तो ऊपर कनाडा हो गया, यहाँ पे हो गया अमेरिका और नीचे हो गया मैक्सिको। तो मोजावे पूरी तरह से अमेरिका में स्थित है। आगे बात करेंगे दक्षिण अमेरिका की, अभी तो हमने उत्तरी अमेरिका कॉन्टिनेंट की बात की थी, अब यहाँ पे दक्षिणी अमेरिका में आते हैं तो यहाँ पे दो मरुस्थल हैं प्रमुख, एक हो गया ये अटाकामा मरुस्थल, दूसरा ये दक्षिण में पैटागोना पैटागोनिया मरुस्थल। अटाकामा वाला जो है ये यही है तटीय मरुस्थल, जिसे तटीय मरुस्थल का उदाहरण कहा गया है अटाकामा मरुस्थल को। और इधर दक्षिण में स्थित है, अगर पूछा जाए पैटागोनिया मरुस्थल कहाँ पे स्थित है तो दक्षिणी अमेरिका के दक्षिणी छोर पर। आगे बात करेंगे यहाँ पे जो अटाकामा मरुस्थल है ये उष्ण मरुस्थल है, तटीय उष्ण मरुस्थल, और ये एंडीज पर्वत के पश्चिम में प्रशांत महासागर के तट पर फैला हुआ है। ये वाला यहाँ पे जो एंडीज पर्वतमाला है पूरा दक्षिणी अमेरिका में यहाँ से यहाँ तक फैली हुई है, सबसे लंबी पर्वतमाला है एंडीज पर्वतमाला, और इसी के आसपास ही है ये मरुस्थल अटाकामा मरुस्थल। यहाँ पे एक पतला सा देश है जिसका नाम है चिली, तो चिली में ही ज़्यादातर ये फैला हुआ है अटाकामा, और यहाँ पे ये गर्म मरुस्थल पाया जाता है। और दूसरा वाला जो मरुस्थल है सेकंड वाला, वो है पेटागोना पैटागोनिया मरुस्थल, ये ठंडा मरुस्थल है। कौन कौन से देशों में ये फैला हुआ है पेटागोनिया मरुस्थल? तो मुख्यतः ये अर्जेंटीना में फैला हुआ है, इसके अलावा दक्षिण पूर्व चिली में भी ये फैला है। तो अर्जेंटीना और चिली में ये फैला हुआ है पेटागोनिया मरुस्थल। नेक्स्ट है यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। ऑस्ट्रेलिया में कई सारे मरुस्थल हैं, इसको मरुस्थलीय भूमि पूरा बोला गया है ऑस्ट्रेलिया को, क्योंकि यहाँ बारिश वगैरह काफ़ी कम होती है, और इसको जो है सूखी प्यासी धरती की भूमि भी बोला गया है, सूखी धरती बोला गया है। तो ये ज़्यादातर मरुस्थलीय क्षेत्र है पूरा अफ्री ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। ऑस्ट्रेलिया में एक ही यहाँ पे कंट्री आता है जो कि है ऑस्ट्रेलिया, तो इसी को पूरा पढ़ना है। तो पहला है यहाँ पर ग्रेट विक्टोरिया, ग्रेट विक्टोरिया ये वाला मरुस्थल है और ये ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है। पूछा जाए कि ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है तो ग्रेट विक्टोरिया। विक्टोरिया नाम की एक झील भी है, विक्टोरिया नाम की झील कहाँ है तो वो है तंजानिया में, अफ्रीका महाद्वीप में। और विक्टोरिया मरुस्थल कहाँ है तो ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। आगे बात करेंगे अगला जो मरुस्थल है वो है गिब्सन मरुस्थल। ये हो गया गिब्सन, इधर हो गया विक्टोरिया, ये हो गया गिब्सन, ये हो गया सैंडी, फिर इधर तनामी हो गया, सिम्पसन हो गया और स्टुअर्ट। सभी आपको यहाँ पे मैप से ही दिख जा रहा है कि सभी ऑस्ट्रेलिया में ही स्थित है। तो गिब्सन भी हो गया ऑस्ट्रेलिया में, सैंडी ऑस्ट्रेलिया में, सिम्पसन ऑस्ट्रेलिया में, स्टुअर्ट ऑस्ट्रेलिया में और तनामी भी ऑस्ट्रेलिया में। और जितने यहाँ पे मरुस्थल हैं सभी गर्म ही मरुस्थल हैं, जितने भी मरुस्थल दिख रहे हैं सभी गर्म मरुस्थल के उदाहरण हैं। तो यहाँ पे सभी मरुस्थल, विश्व के सभी मरुस्थल हमने महाद्वीप वाइज कवर कर लिए हैं, जिससे याद करने में आसानी हो। और इससे बाहर आपको विश्व के मरुस्थलों में नहीं पूछा जाता है, अक्सर इन्हीं में से क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। RO ARO या फिर वीडियो का पेड ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आप 7355459135 पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जिसमें एक्सप्लेन टेस्ट सीरीज के साथ जितने भी शॉर्ट नोट वगैरह हैं वो सब आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। और जो नंबर है वो आपको हैशटैग में मिल जाएगा। इसके अलावा जो पीईटी का ग्रुप है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, पूरा प्रोसेस बताया गया है, उसको देख के आप पूरा प्रोसेस फॉलो करके आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much for watching Breaktime Classes.